तिरंगे झंडे को लेके उसको कवच बना लिया, भारत माता की जय का नारा बोल के उनको कवच बना लिया। कोई प्रदर्शन करने वाला जनाब नहीं होता। जिन लोगों के जेन्युइन होते हैं वो आपको भी पता होता है, हमको भी पता होता है।
देश में इस वक्त जो है बहुत सारे सवाल हैं जिनके जवाब नहीं मिल रहे हैं, किसी का जवाब मिल रहा है तो उस पर भी बहुत सारे सवाल फिर से खड़े हो रहे हैं। आतंकवाद एक बहुत बड़ी समस्या है। जिस तरह से दिल्ली की आज हालत बनी हुई है वो सबसे बड़ा सवाल जो है देश के सामने है। इस पर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ है all India anti terrorist front के chairman M S Bitta. Bitta ji, Shimla आप पहुंचे, सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे शिमला आने का कोई विशेष प्रयोजन?
मेरा अपना अपना हमारा शहर है, अपना देश है, मन करता है बस आगे कुछ कोई मिलने गिलने सबको।
सर, पहला सवाल आपसे लेना चाहेंगे, दिल्ली जल रही है, 24 लोग जो है जिनकी मृत्यु हो, हो चुकी है।
मेरा एक सवाल पूरे देश की जनता से है, अकेले मुसलमान भाई से नहीं है, सिख भाई से नहीं है, हिंदू भाई से नहीं है। क्या किसी मुसलमान हिंदू का झगड़ा है इस राष्ट्र के अंदर? कोई झगड़ा नहीं है। बांग्लादेश से कोई आ जाए, श्रीलंका से आ जाए, अफगानिस्तान से आ जाए, या और श्रीलंका और कई जो हमारे आसपास देश हैं, कहीं से गलत तरीके से आके हिंदुस्तान में घुस करके वो अपना पासपोर्ट भी बना जाए, वो आईडी प्रूफ भी बना ले, राशन कार्ड भी बना ले, यहाँ रहना भी शुरू कर दे। और जिस हिंदू मुसलमान सिख ईसाई ने इस मातृभूमि की धरती पे जन्म लिया है और उसका हक छीन करके धोखा करके वही उसकी मौज लेती रहे, क्या किसी हिंदू मुसलमान सिख को ये बर्दाश्त होगा? ये मेरा प्रश्न और मेरा बड़ा सवाल है। किसने ये कहा कि हिंदुस्तान के मुसलमान भाइयों को यहाँ से निकाल देंगे? हम है ना, पंजाब के अंदर लड़े थे ना देश के लिए, मजाल है किसी हिंदू मुसलमान सिख के ईसाई को आंच आने दी? किसने कहा? पर अगर बाहर से आए हुए गलत तरीके से, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, और यहाँ पे पूरा असम, पूरा अरुणाचल, पूरे देश के कोने कोने पे कब्जा करके और जगह जगह बम ब्लास्ट की प्लानिंग बनाए, आईएसआई के एजेंट बन जाएं, उनसे पैसा लें, उनका अपने मुल्क से प्यार ना हो, उनका मुल्क बांग्लादेश है, उनका मुल्क पाकिस्तान है, और हमारे हिंदुस्तान को तोड़ने की कोशिश करे और हिंदुस्तान के चंद लीडर, मुसलमान समाज के चंद लीडर उनको सपोर्ट करें, तो कैसे बर्दाश्त होगा? हिंदू मुसलमान सिख ईसाई हम एक हैं, किसने कहा फर्क है?
सर, आप तो ये कह रहे हैं, लेकिन जो लोग प्रदर्शन कर रहे हैं उन्हें क्यों ये भरोसा नहीं है?
कोई प्रदर्शन करने वाला जनाब नहीं होता। प्रदर्शन जिन लोगों के जेन्युइन होते हैं वो आपको भी पता होता है, हमको भी पता होता है।
बड़े प्रदर्शन दिल्ली के अंदर हुए, सबको पता है ये प्रदर्शन बड़ा बिल्कुल जेन्युइन निर्भया केस हुआ और लड़की छोटी बच्ची के साथ बलात्कार हुआ, घर घर से पूरी दुनिया से लोग निकले, सड़कों पे लोग आए, उसको कहते हैं प्रदर्शन। अब प्रदर्शन के पीछे राजनीतिक पॉलिटिकल पार्टियों के गलत उनके प्लानिंग हो,
राजनीतिक दल जिम्मेदार है इसके लिए।
हाँ, जिनकी आज दाल नहीं गल रही, जो चाहते हैं, मैं बिल्कुल बिल्कुल इनके पीछे राज, पहली बात तो ये हम राजनीतिक लोग, हमारी सोच क्या है, लोगों को भड़काना, हम समाज के आदर्श हैं।
दिल्ली इस वजह से जल रही है, राजनीतिक दलों की वजह से।
मैं भी आपके सामने हूँ, आप पंजाब के अंदर देखिए आतंकवाद था, पंजाब के अंदर आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई लड़ी, हमने को गोली चलाई चलाई, हमने लोगों को जगाया, हमने तो नहीं कहा हमें सरदार हैं, हमें खालिस्तान चाहिए, हमने कहा प्रथम राष्ट्र, मेरा धर्म भारत माँ, मेरी जात VANDEMATARAM. ये क्यों नहीं लोग कहते? आज जो तिरंगे झंडे को लेकर के हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई को तिरंगे झंडे को लेके उसको कवच बना लिया, भारत माता की जय का नारा बोल के उनको कवच बना लिया, बनाए, बड़ी अच्छी बात है, पर अंदर में कुछ ऐसा नहीं होना चाहिए जिसमें राष्ट्र का नुकसान हो। देश एक है, हिंदुस्तान में अंदर जन्म लेने वाले किसी मुसलमान भाई को कोई तकलीफ नहीं है, ये मैं गारंटी से कहता हूं, ये साजिश हो रही है पीछे।
साजिश आप मान रहे तो क्या इस आ, साजिश से लड़ने में जो है सरकार फेल है, वो तंत्र फेल है? विपक्ष ने तो आज सवाल उठाए, सोनिया गांधी खुद आई थी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने, सवाल पूछे हैं, गृह मंत्री का इस्तीफा मांग रहे हैं।
देखो एक, एक बात मेरी, ये वो गृह मंत्री, मैं को बीजेपी का सपोर्टर नहीं हूं, सरदार पटेल के बाद अगर कोई गृह मंत्री आया है तो वो अमित शाह आया है। ना मैं मिला हूं ना मेरा संबंध है। 370 धारा किसने हटाई? अमित शाह जी ने और नरेंद्र मोदी जी ने हटाई। क्या कभी हट सकती थी? राम जन्मभूमि का कोर्ट का फैसला और उसके बाद पूरे राष्ट्र के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति को बिल्कुल ठीक रखना, कौन था उसका पीछे? अमित शाह और नरेंद्र मोदी। मेरा उनसे कोई संबंध नहीं, पर प्रथम राष्ट्र के ऊपर जरूर बोलूंगा। पर अगर शरारती अंसर, जिनकी दुकानदारियां बंद हो गई, जिनके धंधे बंद हो गए राजनीतिक, जो धंधे से देश को चलाते थे उनके बंद हो गए, वो तो कोई ना कोई शरारत करेंगे कि देश का माहौल खराब हो।
सर, जिम्मेदारी तो सरकार की ही हुई ना, 24 मौत हो गई है, दिल्ली जल रही है, गृह मंत्री के अंडर जो है पुलिस है दिल्ली।
मैं देखो मेरी देखो मैं देखो मैं मैं बिल्कुल सहमत हूँ, जिम्मेदारी तो कोई भी सरकार हो, स्टेट हो, दिल्ली की हो, दिल्ली पुलिस सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर है, उनकी जिम्मेदारी तो बनती है, पर हालात को काबू करने के लिए ये तो नहीं हो सकता कि पूरी ठाड़ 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 किसी मुसलमान भाइयों के ऊपर गोली चला दो। कई चीज़ें देखनी पड़ती हैं, कोई मुसलमान भाई की मौत ना हो जाए, कोई हिंदू की ना हो जाए। बिल्कुल मैं आपसे सहमत हूँ, पर एक आज़ाद हिंदुस्तान है, आप ये नहीं कर सकते कि थाड़ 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 गोलियां तो कश्मीर में भी नहीं ऐसी चलाई। तो एक माहौल ऐसा जो राजनीतिक पॉलिटिकल पार्टियों से बनाया गया। और दूसरी मैं बात कहूँ, कई सोसाइटियाँ बन चुकी हैं ऐसी, जिन सोसाइटियों की सोच ही गलत है, जिसमें नौजवान लड़के घूमते जा रहे हैं, कोई भीम सेना है, कोई और सेना है, कोई खालिस्तान कमांडो फोर्स है, कोई पंजाब के अंदर हिंदू संगठन है, जैसे एक सूरी सूरी पंजाब के अंदर है, उसने कहा पंजाब में दो परसेंट सिखों को काट देंगे, इसकी ऐसी की मैं तैसी, ऐसे संगठन क्या देश को तोड़ नहीं रहे?
तो सरकार क्या कर रही है, सरकार को क्या करना चाहिए?
तो सरकार सरकार ऐसी संस्थाओं को, ऐसे संगठनों के ऊपर बैन लगाए।
ये मैं
मेरा अगर संगठन एंटी टेररिस्ट फ्रंट अगर देश को तोड़ने की बात करता है, फिरका प्रस्ती की बात करता है, भाईचारे को तोड़ता है, तो मेरे पे बैन लगाओ।
कट्टर सोच की आप बात कर रहे हैं, उन पर रोक बैन लगाया जाना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल लगना चाहिए, तभी देश अपना बच सकेगा। हमारा सबका नारा होना चाहिए, मेरा धर्म भारत माँ, मेरी जात VANDEMATARAM, और इसके ऊपर ही हमें चलने की आज जरूरत है।